स्वागत है दोस्तों आई हो बाप सबच्छे होंगे तो दोस्तों आज हम बात करेंगा BPS RRBPO mains previous एर cut-off out of 200 का बात कर रहा हो mains अलोटमेंट के बाद बाद वला नहीं पहले बात करोगा RRBPO mains का cut-off out of 200 फिर उसके बाद इंटर्विव के बाद कितना कटफ आया था उसके बाड़े में बात करेंगे तो दोनों रहेगा डिटेल में है ये वीडियो सारे स्टेट का तो आप अगर नॉर्थिस के हो या कोई भी स्टेट को तो ये वीडियो आप पूरा देख सकते हो तो यहाँ पर अगर बात करें हम अंध्रा परदेश में अगर देखें तो 83 था ठीक है 83 था आपका जे जनरल का एससी का था 68 एस्टी का था 88 ओबीसी का 88 और एड़ुएस का 88 और उनाचल का था 82 आउट ऑफ 200 दोस्तों आउट ऑफ 200 एटी टू कटफ था कल एक केंडिडेट ने पूछा था तो आपने कहा थ एक्सेक्षटी कुछ और था ठीक है तो 82 था आपका यह विवाझ्ट शू का था 56 साथ का था 80- reuse का था 52 ओबीसी का दया 82 और एटवूए ST और आप जेनरल में देखे होंगे सेम है तो डिपेंड करता है अब देखो असाम का कटफ बहुत लोग अरूनाचल चले गए थे तो असाम का कटफ देखो कम होगी है फाइनल में फाइनली कटफ तो जेनरल का कटफ है 75, SC का है 76, ST का है 81, OBC का है 85 EWS का है 85 नेक्स होगे आपका भीहार जेनरल का देखे 73 SC का होगे, आपका 59, ST का होगे 92 OBC का होगे 92 और EWS का भी 92 सेम 36 गर का है 36 गर का आप देख सकते हैं यहाँ पर उसके बाद गुजरात गुजरात का भी आप देख सकते हैं यहाँ पर किलिरली आयों आपको देखाई दिरवब्द जो की बहुत ही हाई कटफ गया था यहां पर जन चाटिजगर का 73 है जेनरल का और बुजरात का 82 है हर्याना का 83 है कि आप सब केटेगरी में आप देख सकते हैं अपना एक चीज देखिए यहां पर एक चीज आपको बताना चाहिते हो हर्याना में आप अगर ओबीसी का देखेंगे तो 99 है और अगर बात करें जेनरल का तो 83 है और यहां पे सी का कटफ आपको गया है 65 कि कौई कर टफ देखे ही माचल परदेश में आप देख लोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोग और यहां पर भी अगर देखें करनातक में करनाटक में तो आपको पता होगा कि कि लास्ट इयर अर्ड टिंब्स का टुट थर्टी फैफ गया था ठाब है और मेंडे इटना है केरे लागा मध्यापर्देश का आप देख सकते हैं मध्यापरदेश होगिया आपके पास महाराष्टा महाराष्टा में 86 गया था kutaf 86 मनिपूर में अगर बात करो तो देखो 60 kutaf है सारे कैटिगरी का तो जो जो लोग कह रहे थे न नौर्थीश में स्ट का कम रहता है जेनरल से तो एक ऐसा बात नहीं है कभी भी कुछ भी हो सकता है नौर्दीस में सेम भी रहता है में घाले का देख लो 57 था जेनरल का 57 था मेरे दोस्त जेनरल का आप EWS का लगा लो 86.06 OBC का 86 ST का 82 it's not a joke ST you have to be very careful candidate from Meghalaya even if you are from ST category see the cutoff the cutoff for ST was 82.69 and for SC was 86 so anything can happen here okay and for Mizoram Mizoram general cutoff was 59 and ST cutoff was 69 next this is out of 200 for this is a okay for SC in Nagaland 82 Odisha you can check the cutoff okay Punjab 77 Rajasthan 81 Tilangana 81 Thrippura 78 now Thrippura see here EWS cutoff for Thrippura was 88.69 the last one is for EWS okay EWS the second last one 76.63 is for OBC 82.81 is for ST 77.75 is for SC and 78.19 is for general so remember the pattern here Uttar Pradesh you can check the Uttar Pradesh Uttarakhand West Bengal so this were the cutoff cutoff for IBPS RRBPO mains out of 200 now let's check the allotment cutoff okay now this was sectional cutoff sectional cutoff computers you can check this 3.50 for computer general awareness one okay these are the sectional cutoff you can check the sectional cutoff now next okay these are other categories you can check this now slowly will come to that portion also don't worry now final cutoff if I talk about the final cutoff final cutoff is really important for Andhra Pradesh now if you check the allotment cutoff the other category also you can check it but see here okay Andhra Pradesh SC cutoff was 48 ST is 45 OBC is 53 EWS 52 and general is 55 Arunachan Pradesh general cutoff was 49.78 and for OBC it was 47 it was quite high even for Assam the cutoff cutoff was for SC is 46 ST is 47 OBC is 49 EWS 50 and you are 53 okay general then Bihar you can check have a check okay the cutoff the cutoff the cutoff general cutoff was 58 Chhattisgarh 54 this is out of 300 including the interview okay so Haryana 57 Himachal Pradesh 62 Jammu and Kashmir 58 Jharkand 54 Karnatak 52 Kerala 55 Madhya Pradesh 54 Maharashtra 53 Manipur was 53 really high okay the cutoff was really high for Manipur even for Meghalaya 50 it's really high now for if you talk about Mizoram Mizoram there was no vacancy for this general category so you can have a check in the other list 34 for this category and the third one you can check have a check this i think so 34.505 is for SC category okay you just have a check and now for OBC was 44.85 Nagaland it was 49 okay now Odisha Odisha was 55 Puducheri was 54 Punjab was 56 Rajasthan 60 Tamil Nadu no vacancies were there Tilangana 55 Tiritura 54 Uttar Pradesh 58 Uttarakhand 60 West Bengal 55 so these were the minimum cutoff now the allotment cutoff these were the allotment cutoff i have taken this from Adda and actually these are two information official information now remember this minimum score is really important because minimum score only you will get selected okay this was the minimum marks like the candidate got from a particular state from all the categories minimum marks means with this mark you will be selected okay so i hope dosto mainne clear gaya puda doubt video thori lambi ho gai lekin puda rrbpo mains ka bhi cutoff ho gaya aur allotment ke baad ap ko cutoff kitna hota woh bhi ho gaya to i hope aapka doubt clear ho gaya rrbpo related rrbpo related his wrote to peace One Isaac OneIFюсь One Amerika One झाल झाल